वेलकम टू युमानिटीज ओनर है प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब वेलकम बैक एवरिबड़ी आप सब अपनी सेहत का खयाल रख रही है आज हम इस वीडियो में पॉपिलेशन कॉम्पोजीशन को स्टडी करेंगे अभी तक हमने जो कुछ भी पढ़ा है पॉपिलेशन डेंसिटी, पॉपिलेशन डिस्ट्रिबूशन, पॉपिलेशन ग्रोथ और अब पॉपिलेशन कॉम्पोजीशन इन सभी में पॉपिलेशन आ रहा है तो यहां से आप याद रख सकते हो that they are a part of population geography इस बुक में हम population composition को चार parameters में study करेंगे जिन्हें याद करने की trick है world W से हो जाएगा working population composition R से दो होंगे number one religious composition and number two rural urban composition और L से होगा linguistic composition अब हम इन चारो parameters को एक एक करके study करने वाले हैं सबसे पहले हम rural urban composition के बारे में पढ़ते हैं इसका मतलब है कि इंडिया में कितने लोग rural areas में रहते हैं और कितने लोग urban areas में रहते हैं place of residence के basis पर हम areas को दो category में divide कर सकते हैं rural areas and urban areas इंडिया में total 68.8% लोग rural areas में रहते हैं very easy to learn देखो पहले आप 68 लिखो point लगाओ और फिर इस वाली 8 को वहाँ पर copy कर दो और आपको मिल जाएगा 68.8% अब सबसे पहले आप इस 6 को copy करकर नीचे लिखो और फिर इस 8 का half कर दो तो answer आएगा 4 अब 4 आए तो 4 बार 0 लगा दो सो अब आपको learn हो गया है कि इंडिया में approximately 6,40,000 villages हैं बिहार में सबसे ज्यादा rural population रहती है देखो बिहार के last में आर आ रहा है तो इससे आप याद रखना कि बिहार में सबसे ज्यादा rural population रहती है इंडिया की union territories में कम rural population है लेकिन दाद्रायन नगर हवेली एक exception है दाद्रायन नगर हवेली एक ऐसी union territory है जिसमें rural population ज्यादा है आप इसे ऐसे याद रख सकते हो कि इसकी spelling में हवेली आ रहा है और हवेली तो rural area's में होती है इंडिया की urban population learn करने के लिए सबसे पहले आप 3 और 1 लिखो फिर आप एक dot लगा दो उसके बाद आप यहाँ पर उल्टा लिख दो 1 and 3 और देखो 3 second number पे आ रहा है इसलिए 3 को हम 2 से multiply करेंगे और answer आएगा 6 इंडिया की total urban population है 31.16% और इस 6 से आप याद रख सकते हो कि इंडिया में approximately 6000 cities and towns है गोवा ऐसा state है जिसमें सबसे ज्यादा urban population है इसे आप ऐसे याद कर सकते हो कि सब कह रहे हैं go to urban areas go to urban areas सो गो से हो गया गोवा और दिल्ली एक ऐसी union territory है जिसमें सबसे ज्यादा urban population है अब next हम study करेंगे linguistic composition को linguistic का मतलब होता है language सो अब हम इंडिया की languages के बारे में पढ़हेंगे देखो linguistic में जी आ रहा है तो इससे आप याद रखना कि इंडिया में first linguistic survey करवाया था ग्रायरसन ने ये सरवे 19 ओ 3 में start हुआ था अब देखो आप इस 3 में ऐसे दो उल्टे C बना दो सो ये बन जाएगा 8 और ये सरवे खतम हुआ था 19 फिर हमने 3 को 8 बना दिया तो 3 की प्लेस पे 8 लिखो और हमने 2 सी एड करे थे तो तू लिख दो इस सरवे में हमें पता लगा कि इंडिया में 544 डाइलेक्ट्स हैं डाइलेक्ट्स का मतलब होता है एक्सेंट मतलब एक ही लैंग्विज को बोलने के डिफरेंट डिफरेंट तरीके इस सरवे में नेक्स्ट चीज ये डिस्कवर करी गई कि इंडिया में 179 लैंग्विजज हैं और इन लैंग्विजज में से 22 लैंग्विजज को चुनकर इसकेडियूल्ड लैंग्विज बना दिया गया अब हम थोड़ा थे स्कैड्विज इसके बारे में स्टडी करते हैं सबको लगता है ये लैंग्विज एक बौंब है अगर वह इस लैंग्विज को इस्तमाल करेंगे तो उनका गला कभी भी फट सकता है सो इस तरह से आपको याद रहेगा कि bombs language को सबसे कम लोग बोलते हैं अब next topic दिया गया है linguistic classification इंडिया में जितनी भी languages बोली जाती है उन्हें हम four language families में classify कर सकते हैं इंडिया की सबसे large language family है Indo-European और जो लोग Indo-European languages को बोलते हैं उन्हें कहा जाता है Aryans इंडिया में total 73% Aryans है इंडिया में second largest language family है Dravidian और जो लोग इन Dravidian languages को बोलते हैं उन्हें कहा जाता है Dravida इंडिया में total 20% Dravida है इंडिया की third largest language family है Austric जो लोग Austric languages को बोलते हैं उन्हें कहा जाता है Nishada और इंडिया में 1% Nishada है और इंडिया की fourth language family है Sino-Tibbatan और जो लोग Sino-Tibban languages को बोलते हैं उन्हें कहा जाता है Kirata इसे याद करने की trick है कि क्यारा की movies को देख कर सब CT मारते हैं C से हो गया Sino और T से हो गया Tibetan और क्यारा से हो गया Kirata आपको ये data याद नहीं करना है आपको याद करना है कि India का largest language group कौन सा है फिर second number पे कौन आता है फिर third पे कौन फोर्थ पे कौन आपको ये भी याद रखना है कि Aryans बोलते हैं इंडो यूरोपियन किराता बोलते हैं सीनो तिबतन लैंग्विज अब हम study करेंगे इंडिया के religious composition को इंडिया में हिंदूस की majority है लगभग 80% लोग हिंदूस हैं देखो हमेशा याद रखना जब भी एक चीज majority बन जाती है तो वाकी सब automatically minority बन जाते हैं और इन minorities में जो सबसे largest religion होगा उसे कहा जाएगा largest religious minority इंडिया में second number पे Muslims की population आती है इसी लिए Muslims को कहा जाता है largest religious minority third number पे आते हैं Christians जादतर Christian rural areas में रहते हैं fourth number पे आते हैं सिख ज्यादतर सिख पंजाब हरियाना और दिल्ली में रहते हैं इन्हें याद करने की trick है कि PhD करते करते हम सब सिख हो जाते हैं मतलब बिमार हो जाते हैं तो सिख से हो जाएगा सिख और PhD से हो जाएगा पंजाब हरियाना और दिल्ली next religion आता है बुद्धिस्ट और ज्यादतर बुद्धिस्ट महराश्टर में रहते हैं तो इसे याद करने की trick है कि बुद्धा एक महा ज्यानी इंसान थे सो बुद्धा से हो जाएगा बुद्धिस्ट और महा से हो जाएगा महराश्ट्र फिर आते हैं इंडिया में जैन और उसके बाद आते हैं Zoroastrians अब हम Working Population Composition को study करेंगे ये दो तरह की composition में divided है नमबर वन Economic Status Composition and नमबर टू Occupation Composition सो सबसे पहले हम Economic Status Composition को देखते हैं इंडिया में जो लोग 6 मंत से ज्यादा काम करते हैं या 183 डेस से ज्यादा काम करते हैं उन्हें कहा जाता है Main Worker सो अब आप इस 183 डेस को कैसे याद रखोगे देखो एक साल में होते हैं 165 डेस सो आप जब इसको 2 से डिवाइड करोगे तो आंसर कुछ पॉइंट में आएगा सो इस पॉइंट को रिमूव करने के लिए हम Leap Year को डिवाइड करते हैं Leap Year में होते हैं 366 डेस और जब आप इसको 2 से डिवाइड करोगे तो आंसर आएगा 183 अब जो लोग 6 मंथ से कम या 183 डेस से कम काम करते हैं उन्हें कहा जाता है Marginal Worker सो ये दोनों कैटेगिरी Main Worker and Marginal Worker ये दोनों काम करकर पैसा कमा रहे हैं सो इसी लिए ये दोनों इंडिया की Working Population के पार्ट हैं इंडिया में टोटल 40% Working Population है नहीं कमाते For example, छोटे-छोटे बच्चे Housewife, बूढ़े लोग जो की Retire हो गए है या फिर Unemployed Person इन सब को कहा जाता है Dependent Population Because ये Working Population के उपर Dependent हैं इंडिया में टोटल 60% Dependent Population है So, Economic Status Composition पैसो से Related है और ये चीज हमेशा याद रखना जिस एरिया का Low Economic Development होता है मतलब जो एरिया गरीब है वहाँ पर Work Participation Rate हाई होगा मतलब ज्यादा लोग काम करेंगे इसे ऐसे याद रखना क्यूंकि इस एरिया के सभी लोग पूर है So, Family के ज्यादा से ज्यादा लोग काम करेंगे ताकि घर में ज्यादा इनकम आए और इसी लिए इन एरियास का Work Participation Rate हाई होता है अब हम Working Population का Occupational Composition देखेंगे मतलब ये लोग कौन से सेक्टर में काम कर रहे हैं इंडिया में Working Population को 4 Categories में Divide किया गया है इन्हें हमने लास्ट वीडियो में काफ से याद किया था C से हो गया Cultivator और AL से हो गया Agricultural Laborers ये दोनों केटेगरी वाले लोग Primary Sector में काम करते हैं जो लोग Tertiary Sector में काम करते हैं उन्हें कहा गया है Other Workers और जो लोग Secondary Sector में काम करते हैं उन्हें कहा गया है Household Industrial Workers इसे आप ऐसे याद कर सकते हो कि हम Industries के बारे में पढ़ते हैं Secondary Activities वाले चैप्टर में और देखो Other Workers में O के बाद आ रहा है T तो यहाँ से याद रख लेना Tertiary मतलब Tertiary Activities में Other Workers काम करते हैं अब आपको एक ट्रिक याद रखनी है P.U.T.S. Puts Puts में सबसे पहले P आ रहा है तो इससे आपको याद रहेगा कि सबसे ज्यादा लोग Primary Activities में काम करते हैं फिर Next आता है T तो इससे आपको याद रहेगा कि Second Number पे सबसे ज्यादा लोग Tertiary Sector में काम करते हैं और Last में आया S मतलब सबसे कम लोग Secondary Activities में काम करते हैं लेकिन धीरे धीरे लोग Primary Activities को छोड़ते जा रहे हैं और जाकर Tertiary and Secondary Activities को Join कर लेते हैं इसका मतलब है कि India में Sectoral Shift हो रहा है People are moving from Farm Based Activities to Non Farm Based Activities मतलब Primary Activities को छोड़कर Tertiary and Secondary Activities को Join कर रहे हैं सो हमने PUT से याद किया था कि सबसे ज्यादा लोग Primary Activities में काम करते हैं Second number पे Tertiary Sector में काम करते हैं और सबसे कम लोग काम करते हैं Secondary Sector में इन तीनों ही Sector में Males भी वर्क करते हैं और Females भी वर्क करती हैं बट नोटिस करने वाली बात ये है कि तीनों ही Sector में Male, Female को Out Number कर देते हैं मतलब तीनों ही Sector में Males की Working Population Female से ज्यादा है इस Table में आप देख सकते हो कि सबसे ज्यादा लोग Primary Activities में काम करते हैं उसके बाद Tertiary में फिर Secondary में Next आप ये Notice कर सकते हो कि Males Population तीनों ही Category में Females Population से ज्यादा है So इस Table से अब हम एक और Conclusion निकालेंगे Like सबसे ज्यादा Working Population है Primary Males की Second Number पे आते हैं Tertiary Males उसके बाद सबसे ज्यादा Working Population है Primary Females की फिर आती है Tertiary Females Fifth Number पे आते हैं Secondary Males और सबसे कम Working Population है Secondary Females की So हमने क्या देखा सबसे ज्यादा Working Population है Primary Males की उसके बाद Tertiary Males फिर Primary Females उसके बाद Tertiary Females फिर उसके बाद Secondary Males और सबसे लास्ट में आती है Secondary Females हमने जो भी अभी पढ़ा है वो आपको इस Figure से याद हो जाएगा So इसे आप एक दो बार बना कर देख लेना अब इस Chapter का सबसे Last Topic आ गया है हम सब जानते हैं कि Society Biologically Divided है Males, Females and Transgender में ये एक Natural Division है लेकिन हट तो तब हो जाती है जब Society के चार लोग आकर इन्हें अलग-अलग रोल्स असाइन करते हैं जैसे Males row नहीं सकते Females को घर से बाहर नहीं जाने देना चाहिए और Transgenders का अपना खुद का अलग समाज है So Society में Gender Discrimination स्टार्ट हो गया UNDP कहता है If Development is not Engendered It is Endangered मतलब जिस Society में Gender Discrimination होता है हम उस Society को एक Developed Society नहीं कह सकते World की हर एक Society में आपको कुछ अजीब से Rules देखने को मिल जाएंगे ऐसा जरूरी नहीं है कि हम उन Rules को Follow करकर Victim बने अगर वो Rule Gender Discrimination करता है तो हमें उसके खिलाफ आवाज उठानी चाहिए जैसे कि Malala Yusuf Zai ने उठाई थी कल से इस इस इलाके कि कोई भी लड़की स्कूल जाती नजर नहीं आनी चाहिए अगर कोई भी लड़की स्कूल जाती नजर आई तो उसके साथ कुछ भी हो सकता है आसलाव आलेकुम मैं Malala Yusuf Zai इंटरनेट के जरीए आप सब से एक बात कहना चाहती हूँ आज हमारी स्कूल की अचानक से सर्दियों की छुटिया शुरू हो गई टेरिस्ट ने धमकी दी है वो नहीं चाहते की लड़कियां स्कूल जाएं लेकिन पढ़ने का हक तो सबका है न मैं अपने मुल्की परेशानिया पूरी दुनिया में बताऊंगी अवाज उठाऊंगी जब तक हर एक बच्ची बे फिक्र होकर स्कूल न जाने लगे आज की ताजा ख़बर 14 साल की मलाला यूसुफ जाई पर गोलियों से हमला किया गया बताया जा रहा है कि काफी कम उम्रे से ये लड़कियों के पढ़ाई के लिए लड़ रही थी गोलियों के शोर से वो हमारे सपनों की आवाज को दबाना चाहते हैं मगर मैं चुप नहीं बैठूंगी न डरूंगी क्योंकि मैं जानती हूँ वो लोग जिनके पास बंदूख है वो कलम और किताबों की ताकत से डरते हैं मलाला सबसे कम उम्र में नोबल पीस प्राइस जीतने वाली परसनालिटी बनी अब हम इंडियन सोसाइटी की कुछ प्रॉबलम्स को पढ़ेंगे कुछ फैमिलीज में मेल चाइल्ड को तो स्कूल भेजा जाता है बट फीमेल चाइल्ड को स्कूल नहीं भेजा जाता विकॉज वो पेरिंट्स ये मानते हैं कि अगर हमने इस लड़की को स्कूल भेज दिया तो ये जबान चलाना सीख जाएगी और ससुराल जाकर अपनी सास के साथ लड़ेगी बिल्कुल कैची जैसी जबान चलाएगी ऐसा भी नोटिस किया गया है कि सेम काम करने के लिए फीमेल्स को कम सैलरी मिलती है और मेल्स को ज्यादा सैलरी मिलती है और थर्ड पॉइंट ये लिख सकते हो कि बहुत कम फीमेल्स को ही सीम, पीम, प्राइम मिनिस्टर, गवर्नर जैसी पोस्ट मिलती है तो इन प्रॉब्लम्स के सल्यूशन है कि लड़कियों को पढ़ने की अपॉर्चिनेटी मिलनी चाहिए उन्हें सेम काम के लिए सेम सैलरी मिलनी चाहिए और उनका पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन भी इंक्रीज होना चाहिए सो इन ही सब चैलेंजिस को ओवरकम करने के लिए गवर्मेंट ऑफ इंडिया एक कैमपेइन चलाती है बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ इस कैमपेइन में दो टार्गेट है बेटी बचाओ, ताकि इंडिया का सेक्स रेशियो इंप्रूव हो सके और बेटी पढ़ाओ, ताकि जेन्डर डिस्क्रिमिनेशन को खतम किया जा सके और इसी के साथ हमारे ये चैप्टर भी खतम होता है आई होप आप सब को मेरे साथ पढ़कर अच्छा लगा हो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज आप इन वीडियो को लाइक किया करो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर किया करो और कॉमेंट्स भी किया करो मुझे आप सब के सपोर्ट की जरूरत है और जाने से पहले मैं बस इतना ही कहना चाहूंगा कि सल्यूट है मलाला यूसुफ को जिसने 14 एर्स की एज में गर्ल्स एजुकेशन के लिए अपनी आवाज उठाई इससे हमें ये पता लगता है कि इनसान को जो चीज नहीं मिलती है उसे पाने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकता है बशर्ते उसके पास पहला कदम उठाने की शक्ती हो आप सब बहुत लखी हो कि आपको पढ़ने का मौका मिल रहा है सो इस अपॉर्चिनिटी का आप ज्यादा से ज्यादा फाइदा उठाओ चलो तो बस आज के लिए इतना ही अब हम मिलेंगे एक नई चैप्टर में एक नई कहानी के साथ तब तक के लिए कीप स्टडिंग, कीप वरकिंग हार्ड टाटा, बाइ बाइ